सो हेलो एवरीवन, आज हम आपका ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन वाला चैप्टर करेंगे। तो ऑर्गेनिज्म पॉपुलेशन में पहले आपको नॉर्मल टर्म्स पता होनी चाहिए, जैसे इकोलॉजी किसको बोलते हैं। तो इकोलॉजी होती है आपकी एक ब्रांच ऑफ साइंस जिसमें हम स्टडी करते हैं एक ऑर्गेनिज्म के इंटरेक्शन दूसरे ऑर्गेनिज्म से और उसके इन्वायरमेंटल, उसके इन्वायरमेंट से उसकी स्टडी करेंगे। तो मतलब उसके रिलेशन या उसका इंटरेक्शन कैसे हो रहा है उसके इन्वायरमेंट से और उसके सेम ऑर्गेनिज्म से, तो आप उसको इकोलॉजी बोल सकते हो। उसके बाद ऑर्गेनिज्म क्या होता है, एक लिविंग कंपोनेंट ऑफ इन्वायरमेंट, मतलब आपके पर्यावरण का एक जीता जागता हिस्सा एट इंडिविजुअल लेवल जब हम बात करते हैं तो उसे ऑर्गेनिज्म बोलते हैं। पॉपुलेशन क्या होता है, जो इंडिविजुअल मिल के बनाते हैं आपका वो पॉपुलेशन हो जाएगा। स्पीसीज क्या होती है, ऐसे इंडिविजुअल जो सेम दिखते हैं और आपका इनब्रीडिंग कर सकते हैं वो आपके स्पीसीज में आ जाएंगे। फिर बायोटिक कम्युनिटी, बायोटिक का मतलब ही ऐसी चीज़ होती है जो जिंदा होती है, बायोटिक कम्युनिटी। तो आपकी प्लांट कम्युनिटी होगी, एनिमल हो गया, माइक्रोबियल हो गया, मतलब प्लांट तो आपके पेड़ पौधे हो गए, एनिमल आपके जीव जीव हो गए, मतलब आपके बड़े जैसे हम इंसान और आपके जो एनिमल्स होते हैं वो, और माइक्रोबियल मतलब आपके छोटे लेवल पे जो आपके होते हैं जीव, उनको आप माइक्रोबियल कम्युनिटी में डालोगे। उसके बाद इकोसिस्टम क्या होता है, जहाँ पे अबायोटिक भी हो, मतलब बायोटिक भी हो और अबायोटिक भी हो। अबायोटिक मतलब जैसे आपका हवा पानी की बात होती है वो एबायोटिक में आते हैं, तो उसको मिला के आप इकोसिस्टम बोल सकते हो। उसके बाद बायोम क्या होता है, बायोम जहाँ पे आपकी मेजर वेजिटेटिव मतलब सेम टाइप की आपकी ग्रो कर रही होती है या उस लार्ज यूनिट को हम बोलते हैं बायोम। बायोस्फीयर क्या है, जब आपके अलग अलग इकोसिस्टम होते हैं ना, लाइक आपका वाटर इकोसिस्टम हो गया, आपका लैंड इकोसिस्टम, तो आपके ये मिलके क्या बनाएंगे, बायोम बनाएंगे। उसके बाद नीचे क्या होता है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, नीचे में क्या बोल रखा है कि आपके the ecological niche of an organism represent the range of condition that it can tolerate, कि वो कहाँ से किस लेवल तक टॉलरेट कर सकता है किसी भी चीज़ को, चाहे वो टेम्परेचर हो या वेदर हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है कि आपके बायोम कैसे कैसे बनते हैं, आपके annual variation in intensity of duration of temperature और प्रेसिपिटेशन। प्रेसिपिटेशन मतलब प्रेसिपिटेशन मतलब कि आपका जब एनुअली रेनफॉल होता है उस टाइम पे वाटर कितना आपका रेन मतलब वाटर सॉरी आपकी सॉइल कितना रेन को अपने अंदर मतलब सोख सकती है। उसके बाद इकोसिस्टम में आपके अबायोटिक कंपोनेंट भी होते हैं, बायोटिक भी होते हैं। अबायोटिक में टेम्परेचर, वाटर, लाइट, सॉइल आ जाता है। उसके बाद आपके बायोटिक वाले बाद में देखेंगे, पहले अबायोटिक देख लेते हैं। अबायोटिक में आपको याद करना ये ज़रूरी है कि सबसे मेजर कौन सा है, तो टेम्परेचर जो है वो सबसे इको, मोस्ट इकोलॉजिकली रेलिवेंट भी है और आपका एक एमसीक्यू भी आ सकता है कि इनमें से कौन ज़्यादा रेलिवेंट है या इम्पोर्टेंट है, तो टेम्परेचर पे क्लिक करोगे या टिक करोगे, ठीक है। उसके बाद जो ऑर्गेनिज्म एक हाई टेम्परेचर रेंज को झेल सकते हैं उन्हें यूरीथर्मल बोलेंगे, जो नहीं झेल सकते मतलब बहुत कम झेल सकते हैं उसको स्टीनोथर्मल। उसके बाद वाटर होता है जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट होता है आपका यूरीहेलाइन, वो लोग हो गए जो एक वाइड रेंज को टॉलरेट कर सकते हैं, पर जो स्टीनोहेलाइन है वो नैरो रेंज। लाइट का आपका क्या है कि ये कम होगा, पर इंपॉर्टेंट क्यों है यहाँ पे, क्योंकि ऑटोट्रॉप्स जो होते हैं वो फूड बनाते हैं इसकी हेल्प से, और आपके प्लांट क्या होते हैं, डिपेंड होते हैं सनलाइट पे। उसके बाद कुछ ऐसे एनिमल होते हैं जो आपकी डिफरेंट एक्टिविटीज़ के लिए आपकी लाइट पे डिपेंड करेंगे, जैसे रिप्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ हो गई और माइग्रेटिव एक्टिविटीज़ हो गया। उसके बाद सॉइल की आप कंपोजिशन जब देखोगे तो सॉइल में आपका अलग अलग कंपोजिशन होता है, लाइक आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा। उस वो क्यों ज़रूरी होता है, ताकि आप पता कर सको कि यहाँ पे ये अनाज उग सकता है या नहीं उग सकता, और वेजिटेशन भी उस वहाँ पे कैसे डिटरमाइन कर सकेंगे कि हम यहाँ पे इस तरह की वेजिटेशन होगी या नहीं होगी। वहाँ की सॉइल पैरामीटर, मतलब उस सॉइल का ये देखेंगे कि इस, ये इसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कितनी है, इसका कंपोजिशन क्या है, ग्रेन साइज़ क्या हो सकता है वो। उसके बाद रेगुलेटर और कन्फॉर्मर की बात करें तो रेगुलेटर हम लोग होते हैं। कौन होते हैं? हम लोग। कन्फॉर्मर वो लोग जो अपने कंडीशन को, अपने शरीर की कंडीशन को बाहर की कंडीशन के साथ चेंज करते रहते हैं। 99% जो होते हैं वो कन्फॉर्मर होते हैं। क्या होते हैं? कन्फॉर्मर 99%। और 1% क्या होते हैं? रेगुलेटर। जैसे हम लोग हो गए, चिड़िया लोग हो, चिड़िया मतलब आपकी बर्ड्स हो गई, वो आपके रेगुलेटर में आते हैं। रेगुलेटर वो होते हैं जो अपने इंटरनल टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हैं। चाहे अगर बाहर आपका चेंज हो भी रहा है, ये इंटरनल कन्फर्मर्स वो होते हैं जो आपका क्या करेंगे, अपने आउटसाइड जैसे आपकी कंडीशन चेंज होगी वो अपने इनसाइड भी कंडीशन चेंज कर देंगे, ठीक है। उसके बाद माइग्रेशन क्या होता है? माइग्रेशन आपको पता होगा क्या होता है, जब आपका स्ट्रेसफुल हो जाती है कंडीशन एक जगह पे, आप तो दूसरे एरिया की तरफ को मूव करना बेहतर समझते हैं। तो ऐसे ही आपका फेमस एग्जाम्पल क्या है इसका कि आपकी केवलादेव नेशनल पार्क जो भरतपुर राजस्थान में है, वहाँ पे थाउजेंड ऑफ आपकी माइग्रेटिंग बर्ड्स आती हैं। कहाँ से? साइबेरिया से। क्यों? तब वहाँ पे ठंडियाँ हो जाती हैं इस वजह से। उसके बाद यहाँ पे कुछ मतलब जो ये पॉइंट है ये आपके इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, जैसे सस्पेंड हो जाता है कि कुछ बैक्टीरिया होते हैं और कुछ फंगी और कुछ लोअर प्लांट ऐसे होते हैं जो अनफेवरेबल कंडीशन में अपनी मेटाबॉलिक रेट को स्लो कर देते हैं और क्या फॉर्म करते हैं, थिक वॉल्ड स्पोर फॉर्म करते हैं वो, ताकि वो स्ट्रेसफुल कंडीशन से बाहर आ सके, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्या था कि आपका हाइबरनेशन। कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जो माइग्रेशन करने में फेल हो जाते हैं, लाइक आपका भालू हो गया जो हाइबरनेशन में जाता है तो वो माइग्रेशन थोड़ा ना कर सकता है, उतनी देर मतलब उतनी दूर वो चल थोड़ा ना सकता है, इस वजह से वो हाइबरनेशन में चला जाता है विंटर में। उसके बाद जो स्नेल और फिश होती हैं वो एस्टिवेशन कर लेती हैं, क्यों? समर से बचने के लिए। आपको बस ये याद रखना है कि एस्टिवेशन कौन करता है, हाइबरनेशन कौन याद करता है और डायपोज कौन करता है। आपके जू प्लांकटन जो होते हैं वो आपके डायपोज में जाते हैं। उसके बाद अडेप्टेशन, आपको मतलब यहाँ पे जो एग्जांपल दिए हुए हैं वो अडेप्टेशन तो पता होगा कि हम दूसरी हैबिट एक्वायर करते हैं किसी एक प्लेस में रहने के लिए। तो सबसे पहले कंगारू रैट्स का एग्जांपल है। कंगारू रैट्स कहाँ होते हैं? आपके नॉर्थ अमेरिका में होते हैं, डेजर्ट में। उसके बाद यहाँ पे क्या होता है कि अपनी इंटरनल वाटर रिक्वायरमेंट को कैसे कंप्लीट करते हैं, इनके शरीर में जो फैट होता है ना उसको, उसका ये ऑक्सीडेशन करते हैं और वहाँ पे एक बाई प्रोडक्ट के रूप में वाटर निकल जाता है। तो अपने शरीर में वाटर को ये ऐसे पूरा रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर देते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, जो ये यूरिन या एक्सक्रीट करेंगे उसका, उसमें क्या होगा, मिनिमम उनका वाटर लॉस होगा। उसके बाद ये वाटर लॉस को कैसे बचाते हैं, क्योंकि ये दिन में क्या होता है आपका सन आप रहोगे तो आपका वाटर मतलब एवोपरेट हो जाएगा, बट यहाँ पे क्या होता है आपका ये ब्रोज में रहते हैं, इस वजह से वहाँ पे वाटर एवोपरेशन नहीं हो पाता। उसके बाद डेजर्ट प्लांट में आपका कैम पाथवे होता है, इस वजह से वो बच जाते हैं। कौन सा पाथवे? कैम। आपकी इलेवन, आपकी इलेवेंथ में जब आपके थर्टीन और फोर्टीन चैप्टर आएंगे ना, वहाँ पे मैं समझा दूंगी, आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद डेजर्ट प्लांट में क्या होता है, आपके स्पाइन होते हैं, और उसके बाद जो इसका स्टोमाटा होता है वो डीप होता है, इस वजह से यहाँ पे ट्रांसपीरेशन लॉस की मतलब चांसेस कम होते हैं। उसके बाद आपके मैमल जो कोल्ड क्लाइमेट में होते हैं, यहाँ पे एक एलेंस रूल आपका इंपॉर्टेंट है कि एलेंस रूल क्या है कि उनके जो लिम्स होते हैं ना वो शॉर्ट होते हैं, मतलब बहुत छोटे होते हैं, और उनके पास थिक लेयर होती है स्किन की। उसके बाद अडेप्टेशन इन डेजर्ट लिजार्ड, तो आपके लिजार्ड में क्या होता है आपके कि ये शेड में चली जाती हैं, और जब उनका टेम्परेचर ऊपर हो जाता है तो ये शेड में चली जाती हैं, और जब कम हो जाता है तो अपने आप बाहर आ जाती हैं। उसके बाद हाई एल्टीट्यूड, मतलब आप जब कभी हाई एल्टीट्यूड वाली जगह मतलब पहाड़ों पे जाओगे, उत्तराखंड हिमाचल साइड, तो आपका, या फिर लद्दाख की साइड जाओगे तो लद्दाख की साइड कुछ ज़्यादा होता है क्योंकि वहाँ पे पहाड़ों पे पेड़ नहीं होते। तो अगर आप ऊपर जाओगे तो आपकी ऑक्सीजन जो हो जाती है वो कम हो जाती है। उसके बाद क्योंकि आपकी हीमोग्लो हीमोग्लोबिन की binding capacity, oxygen binding capacity कम हो जाती है। एक हीमोग्लोबिन आपके चार मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन को बाइंड करके रखता है, तो वो कम हो जाती है, इस वजह से वहाँ पे आपको अडेप्टेशन क्या मतलब वहाँ पे आपकी चेंजेस हो जाते हैं। उसके बाद पॉपुलेशन एट्रीब्यूट में आपको पढ़ना है कि बर्थ रेट क्या होता है, डेथ रेट क्या होता है, सेक्स रेशो क्या होता है। तो बर्थ रेट क्या हो जाता है आपका, कोई थाउजेंड पर इंडिविजुअल आपके पॉपुलेशन में पर ईयर कितनी बर्थ हो रही है। डेथ रेट क्या हो जाएगा, थाउजेंड पर इंडिविजुअल कि आपकी पॉपुलेशन में कितनी डेथ हुई। उसके बाद सेक्स रेशो पढ़ेंगे कि आपके पर थाउजेंड मेल कितनी फीमेल हैं उस पॉपुलेशन में। उसके बाद यहाँ पे क्या है कि आपके थ्री टाइप ऑफ पिरामिड देखने को मिलेंगे। सबसे पहले एक्सपेंडिंग, फिर स्टेबल, और उसके बाद है आपका डिक्लाइनिंग। तो एक्सपेंडिंग क्या है, डिक्लाइनिंग क्या है, स्टेबल क्या है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा नीचे पीले कलर का है, वो आपका प्री रिप्रोडक्टिव एज है, मतलब आपके जो रिप्रोडक्टिव में आपके युवा अवस्था वाले आ जाएंगे, पोस्ट रिप्रोडक्टिव में आपके बूढ़े लोग आ जाएंगे। तो जहाँ पे बूढ़े लोग कम हैं, आपके बच्चे ज़्यादा हैं, तो इसका मतलब ये है कि फ्यूचर में जाके वहाँ पे आपकी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी। और स्टेबल वाले में क्या है, आपके बच्चे भी कम, मतलब जिस जितने आपके जो आपके पोस्ट रिप्रोडक्टिव एज में है, मतलब वो अब उनकी उम्र होने वाली है तो अब वो चले जाएंगे। तो उसके बाद इस देश का मतलब एक कंट्री का एग्जांपल लेके चलो आप कि इस देश में क्या होगा, जितने इनके जाएंगे कहाँ पे पोस्ट रिप्रोडक्टिव एज में, वहीं रिप्रोडक्टिव एज में भी same amount of people add होंगे, तो ये स्टेबल हुआ ना। उसके बाद डिक्लाइनिंग में क्या होगा, आपका जो पोस्ट रिप्रोडक्टिव वाले अगर चले गए तो आपके जो रिप्रोडक्टिव एज वाले थे वो पोस्ट रिप्रोडक्टिव में जाएंगे, और डिक्ला आपका डिक्लाइनिंग कैसे हुआ, प्री रिप्रोडक्टिव वाले आपके रिप्रोडक्टिव वाले में जाएँगे तो वहाँ पे नंबर ऑफ़ पीपल कम हो जाएगा ना, इस वजह वो डिक्लाइनिंग हो जाएगा। जैसे चाइना अभी क्या होगा आपका, आपके वहाँ पे चाइना में क्या है कि आपके हमारे इंडिया का एक्सपेंडिंग है। अगर चाइना का देखो तो आप स्टेबल मान सकते हो उसको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पॉपुलेशन ग्रोथ में आपकी नेटेलिटी, मोर्टेलिटी, इमिग्रेशन और एमिग्रेशन। तो नेटेलिटी में क्या होता है, number of birth given in time period, जो आपकी पॉपुलेशन डेंसिटी को बढ़ा देंगे। उसके बाद मोर्टेलिटी की number of death in given time period, वो क्या करेंगे, पॉपुलेशन को कम कर देंगे। इमिग्रेशन होता है कि आपके जो कुछ स्पीसीज होंगे ना, वो आपके क्या हुए होंगे, कहीं से आए होंगे उस देश में या उस जगह पे, तो वहाँ पे क्या होगा, पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ा देंगे। पर एमिग्रेशन का मतलब आप समझते होंगे, एयरपोर्ट में लिखा होता है एमिग्रेंट, तो वो उसका मतलब क्या हो जाता है आपका कि आप वहाँ से छोड़ के जा रहे हैं, तो वहाँ पे क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो आपका फॉर्मूला बनता है N T is equal to N naught, मतलब इनिशियली कितना था, उसके बाद बर्थ के साथ हम प्लस करेंगे किसको, इमिग्रेशन को, जितने लोग आए उसके साथ माइनस कर देंगे इसमें से जितनी डेथ हुई और जितने लोग छोड़ के गए। तो एन not तो इनिशियल था, उसके बाद मतलब कि पहले जितनी थी उसके बाद जितनी बर्थ और आपके बाहर से लोग आए उसमें से क्या माइनस कर देंगे, जितनी डेथ हुई और जितनी लोग छोड़ के गए, तो वो आपका फॉर्मूला आपको पता चल गया ना। उसके बाद यहाँ पे पॉपुलेशन ग्रोथ मॉडल है, जहाँ पे आपको क्या बता रखा है कि एक तो एक्सपोनेंशियल होता है, एक लॉजिस्टिक होता है। जो आपका पहला वाला ए वाला है वो आपका कौन सा है, एक्सपोनेंशियल, और आपका बी जो है लॉजिस्टिक है। तो यहाँ पे आपको ए में जो फॉर्मूला लिखा हुआ है D N by D T, ये आपका बर्थ सॉरी आपका वहाँ पे पॉपुलेशन रेट है। क्या है, पॉपुलेशन रेट, ये भी याद करना है, दूसरा वाला भी याद करना है। उसके बाद यहाँ पे एक्सपोनेंशियल ग्रोथ की जो इक्वेशन होती है D N by D T R N है, और एन टी की जगह क्या लिख सकते हो, N naught E R T लिख सकते हो आप। इसके बाद आर क्या है, यहाँ पे आर समझेंगे हम कि जो आपका आर है वो इम्पोर्टेंट पैरामीटर है बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर का, जो ये आर है छोटा वाला, आपको पता होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आप पढ़ रहे हो ना कि in exponential growth when n is relation to the time is plotted on graph the curve become J type की, जहाँ पे आपके नंबर ऑफ पॉपुलेशन मतलब नंबर ऑफ इंडिविजुअल या पॉपुलेशन आपके डिपेंड करते हैं टाइम पे, वहाँ पे जो ग्राफ होता है वो जे शेप का बन जाता है। उसके बाद लॉजिस्टिक ग्रोथ क्या है, एक्सपोनेंशियल, एक्सपोनेंशियल में तो आपका क्या था कि आपके जो रिसोर्सेज थे, मतलब जहाँ पे आपके पॉपुलेशन, ये इस वाले ग्राफ की बात हो रही थी, यहाँ पे क्या था आपका जो भी सामान है या आपका सोर्स ऑफ जो है, मतलब जो आपको एक पॉपुलेशन को जीने के लिए चाहिए वो अनलिमिटेड है, तो आपका ग्राफ ऊपर को जा रहा था। फिर वहाँ पे दूसरे लॉजिस्टिक वाले में क्या बोलते हैं कि जो आपका रिसोर्सेज हैं या आपके जो रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड हो जाते हैं, मतलब ज़्यादा नहीं है, तो आपका जो ग्रोथ होती है वो ऐसे होती है। यहाँ पे फॉर्मूला भी पढ़ोगे आप उसका, मतलब याद करोगे, और आपको पता भी होना चाहिए कि यहाँ पे क्या हो जाता है, आपके सोर्सेज जो हो जाते हैं वो लिमिटेड हो जाते हैं।
उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपके it gives sigmoid curve, इसको क्या बोलते हैं, वर्न्स पर वर्हर्स पर्ल लॉजिस्टिक ग्रोथ बोलते हैं। इसका फॉर्मूला होता है D N by D T R N K minus N by K, ठीक है। ये वाला पार्ट आपको समझ आ गया होगा। उसके बाद हम सेकंड पार्ट में जाते हैं। इसके सेकंड पार्ट में तो आपको याद करना ही है सबसे ज़्यादा। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि इंट्रैक्शन क्या है, कौन से वाले में कौन से चार्जेस आएंगे। शायद लास्ट बात कमेंसलिज्म का आया था कि बता रखा था कि जिसमें आपको एक पॉपुलेशन को तो फ़ायदा हो रहा है पर दूसरे को ना तो फ़ायदा हो रहा है ना नुकसान हो रहा है, तो वहाँ पे आपका कौन सा वाला इंट्रैक्शन होगा, तो ये आपको याद करने होंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपका पॉपुलेशन इंटरेक्शन में क्या होता है कि आपके जो दो डिफरेंट स्पीसीज होंगी वो आपकी इंटरेक्ट करेंगी। उसके बाद यहाँ पे जो प्लस का साइन होगा वो बताता है कि आपका जो बेनिफिट हुआ है दूसरे को, माइनस का साइन बोलेगा कि आपका दूसरे को, दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर आपका या दूसरे स्पीसीज के ऊपर आपका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा है या हार्मफुल इफेक्ट पड़ा है। ज़ीरो जो है आपका दिखा रहा है कि कोई भी वहाँ पे इंटरेक्शन में उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। तो सबसे पहले प्रीडेशन में बात करेंगे तो प्रीडेशन में क्या होता है आपका कि आपका जो इंटर स्पेसिफिक इंट्रैक्शन होता है जहाँ पे आपके एक एनिमल जिसको आप प्रीडेटर बोलोगे वो कंज्यूमर को किल कर देता है या वीक एनिमल को किल कर देगा जिसको हम उसका प्रे बोलेंगे, प्रे मतलब शिकार। तो रोल ऑफ प्रीडेटर भी आपका इम्पोर्टेंट है कि ये क्या करेगा, जो आपके प्रे वाली आपकी स्पीसीज या पॉपुलेशन है उसको अंडर कंट्रोल रखेगा, क्योंकि एक बायोलॉजिकल कंट्रोल की तरह काम करता है। उसके बाद ये आपका क्या करेगा, जो स्पीसीज डाइवर्सिटी है एक कम्युनिटी में उसको बना के रखेगा। और आपको पता है कि ट्रॉफिक लेवल पे एनर्जी का आपका आदान या प्रदान होता है, या मतलब आपकी एनर्जी जो होती है वो आगे ट्रांसफ़र होती है, वो आपका ये बनाए रखेगा। उसके बाद बात करते हैं कि आपका प्रे का डिफेंस मैकेनिज्म क्या होता है, कि जो अगर ऐसा तो नहीं है कि अगर भगवान ने उस स्पीसीज़ को बोला है कि वो ये उस स्पीसीज़ को खाएगा तो बट उन्होंने उस स्पीसीज़ को कुछ ना कुछ तो पावर दे रखी होंगी ना कि अब तुम अपनी सेफ्टी ऐसे कर सकते हो, तो वही कुछ ऐसे हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले कि आपका अवॉइड कैसे कर सकता है वो सर्च बटरफ्लाई का टेस्ट जो होता है वो आपका प्रीडेटर के लिए बहुत डिस्टेस्टफुल होता है, इस वजह से वो क्या करता है आप कैसे मतलब वो उसको खाना छोड़ देता है। उसके बाद यहाँ पे क्या होता है कि जो बटरफ्लाई होती है ना वो कैसे आती है उसके उस उसके शरीर में वो स्मेल या वो आपका टेस्ट कैसे आता है, वो क्या करती है आपकी जो कैटरपिलर स्टेज होती है ना वहाँ पे अपने आप को एक पॉइजनस वीड खा लेती है। तो उसकी वजह से क्या होता है उसका जो टेस्ट होगा अगर कोई उसको खा खाएगा भी तो उसका टेस्ट जो होगा बहुत कड़वा होगा, ठीक है। उसके बाद कुछ चीज़ आपके प्लांट्स देखे होंगे आपने, कांटे होते हैं ना तो हम दूर रहते हैं उनसे, उसी तरह आपके कुछ प्लांट जो होते हैं वो हाईली पॉइजनस केमिकल प्रोड्यूस करते हैं, जिसके एग्जांपल देख सकते हो कार्डियक ग्लाइकोसाइड, निकोटीन, कैफीन, जो आपका एक डिफेंस मैकेनिज्म है ताकि वो जो घास चरते हैं ना उन गाय भैंसों से बचा रह सके, क्योंकि गाय भैंस हर घास नहीं खा सकती, कुछ घासें ऐसी होती हैं जो वो नहीं खाती, क्यों? क्योंकि उसमें उनको पता है कि ये आप हमारे हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है, या फिर उनको रोका जाता है पहले से, या फिर I think कुछ अगर आप एग्जांपल देखोगे तो कुछ ऐसे गाय या मतलब आपने अगर कहीं गए होंगे, आप गाँव में रहे होंगे तो गाय भैंसों को मना करते हैं कि ये वाला नहीं खिलाना है क्योंकि इससे प्रॉब्लम होती है, तो गाय भैंसे भी उसको नहीं खाते हैं। अब मैं पता नहीं, पर मैंने ऑब्ज़र्व किया है कि गाय भैंसे वो पर्टिकुलर घास को छोड़ के वो बाकी सब खा सकती हैं, बट वो पर्टिकुलर घास पे वो जाती भी नहीं है। तो सेम इसका एग्जांपल ऐसे ही आप याद कर सकते हो कि आपके जो कार्डियक ग्लाइकोसाइड हो गया, निकोटिन हो गया, कैफीन हो गया, तो ये कुछ प्लांट जो होंगे अपने डिफेंस मैकेनिज्म में अपना प्रोड्यूस करते हैं। उसके बाद कंपटीशन में आपका क्या हो गया, एक इंटरेक्शन होता है जहाँ पे दोनों स्पीसीज सफ़र करती है। कंपटीशन मतलब दोनों में बराबर का हिस्सा चल रहा होगा, ठीक है। कंपटीशन आपको पता है कि जहाँ पे दोनों को सफरिंग होती है, ये नहीं कि कंपटीशन है तो खाली एक को फ़ायदा हो रहा होगा दूसरे को नुकसान हो रहा है, यहाँ पे दोनों को मतलब आपका सफ़र होना पड़ता है। सबसे पहले यहाँ पे आप पढ़ोगे कि क्यों कंपटीशन होता है, क्योंकि आपके लिमिटेड सोर्स होते हैं, दोनों के रिलेट, दोनों क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज होती हैं, इस वजह से उन दोनों को फ़र्क पड़ता है। उसके बाद यहाँ पे आपके एग्जाम्पल हैं कि आपने जब गैलापागोस आइलैंड में गोट को इंट्रोड्यूस किया था तो वहाँ पे जो आपके टॉर्टोइज थे ना वो आपके गायब हो गए थे। क्यों गायब हो गए थे? क्योंकि जो गाय मतलब जो आपकी बकरियाँ थी वो ज़्यादा चर घास चर जा रही थी, टॉर्टोइज के लिए कुछ बच नहीं रहा था, इस वजह से आपका वो टॉर्टोइज वहाँ से एक्सटिंक्ट हो गए थे। उसके बाद Gause competition competitive exclusive principle क्या बोलते हैं, जब दो क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज होती है ना और वो सेम रिसोर्स के लिए कम्पीट कर रही होती हैं या लड़ रही होती हैं, तो वहाँ पे सिर्फ एक ही स्पीसीज जो होती है वो आपकी रह सकती है और जो रहेगी वो सुपीरियर हुई और जो नहीं रही वो आपका इन्फीरियर रही। तो पहले वाले केस में आपका इन्फीरियर कौन सी हो गई, टॉर्टोइज। उसके बाद रिसोर्स पार्टीशनिंग जो होगा आपका एक फिनोमिना होगा जहाँ पे क्या होता है कि आपका यही सेम चीज़, मतलब जो आपने गॉज वाला प्रिंसिपल पढ़ा वो सेम चीज़ रिसोर्स पार्टीशनिंग बोलते हैं उसको। फिर उसके बाद आपका पैरासिटिज्म आ जाएगा। पैरासिटिज्म मतलब कि किसी दूसरे के शरीर पे रहना, तो एक को फ़ायदा हुआ एक को नुकसान हुआ, तो प्लस और माइनस आएगा ना, ठीक है। तो पैरासिटिज्म आपका दो तरीके का होता है, इंडो पैरासिटम और इक्टो पैरासिटम। इंडो में क्या होगा, आपका जो पैरासाइट होगा वो शरीर के अंदर रहेगा, जैसे आपके लीवर या लंग्स में रहेगा। एग्जाम्पल क्या हो गया, टैप वर्म हो गया, लीवर फ्लक हो गया, आपका प्लाज्मोडियम हो गया ना। एक्टो पैरासाइट में क्या होगा, आउटसाइड the body, जैसे आपने कुत्तों या गाय भैंसों पे देखा होगा एक अजीब सा टिक होता है या टिक्स बोलते हैं उसको इंग्लिश में, और ह्यूमन में आपने जू पढ़ा होगा, आपने डेंड्रफ तो पता नहीं, पर लाइस ऑन ह्यूमन आपका एक एग्जाम्पल हो जाता है किसका, एक्टोपैरासाइट का। उसके बाद जो फिनोमिना होता है जहाँ पे आपका एक ऑर्गेनिज्म क्या करेगा, एग ले करता है दूसरे ऑर्गेनिज्म के नेस्ट में, तो उसको ब्रूट पैरासिटम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ब्रूट पैरासिटम। उसके बाद कमनसलिज्म क्या होता है आपका, यहाँ पे क्या होता है, दो स्पीसीज होती हैं, एक को फ़ायदा हो रहा था दूसरे को कुछ नहीं होता, तो ज़ीरो आएगा। अमनसलिज्म में आपका एग्जाम्पल यहाँ पे दिख रखा है कि ऑर्चिड ग्रो होता है मैंगो ट्री पे, तो वो क्या कर रहा है, न्यूट्रिशन ले रहा है ट्री से, मतलब पॉजिटिव है वहाँ पे उसका स्पीसीज का, और दूसरे से मतलब मैंगो ट्री को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। उसके बाद यहाँ पे नीचे आप पढ़ सकते हो कि जो बार्कनेस होती हैं वो ग्रो करती हैं कहाँ पे, वेल की बैक पे, और जो यहाँ पे उनको शेल्टर मिल रहा है और ना वेल को कोई हार्म नहीं हो रहा, ठीक है। अमनसलिज्म में आप देख सकते हो कि एक को हार्म होगा और एक को कुछ नहीं होगा। जैसे आपका मोड वाला एक्सपेरिमेंट पढ़ा था फ्लेमिंग ने, तो वहाँ पे क्या कर रहा था, मोड जो था वो किल कर दे रहा था दूसरे बैक्टीरिया को, बट जो मोड मतलब किल जो था एक आपका पेनिसिलियम सिक्रीट कर रहा था जो बैक्टीरिया को किल कर रहा कर दे रहा था, बट जो आपका मोड था वो तो अनअफेक्टेड रह रहा था ना। उसके बाद म्यूचुअलिज्म आता है। म्यूचुअलिज्म मतलब आपका दोनों को फ़ायदा हो रहा है, जैसे कंपटीशन में दोनों को मतलब नुकसान था, यहाँ पे आपका म्यूचुअलिज्म में दोनों को फ़ायदा हो रहा था। जैसे लाइकन इसका एक एग्जाम्पल हो गया, और लाइकन से ही और माइकोरिजा से आपका आएगा कि लाइकन में जो होता है फंगस होता है, वो फोटो फंगस जो होता है वो फोटोसिंथेटिक एल्गी के साथ रहता है, क्योंकि एल्गी तो खाना बनाएगा तो फंगस क्या करेगा, आपका एब्जॉर्प्शन करेगा न्यूट्रिएंट का, ठीक है, और आपका प्रोटेक्शन देगा। माइक्रोरिजा क्या होता है, आपका फंगी के रूट के साथ क्लोज एसोसिएशन में रहता है। उसके बाद ये क्या करता है, आपका फॉस्फोरस मेनली अब्जॉर्ब करता है। उसके बाद यहाँ पे स्यूडोसिलोमेट आपको पता होना चाहिए, स्यूडोसिलोमेट क्या है, क्योंकि यहाँ पे आपने लास्ट पेज ऑफ एनसीईआरटी देखना कि मेल भी pseudocoelo pseudocopulate with it during the process of pollen grain are dusted on the body of male bee, क्योंकि एक फ्लावर की शेप उस उसके फीमेल पार्टनर की तरह होती है, तो वो वहाँ पे कॉपुलेशन करना चाहेगा, बट वहाँ पे क्या होता है वो फ्लावर होता है, इस वजह से वहाँ पे क्या होता है पोलन ग्रेन उसके शरीर पे आ जाते हैं। फिर अगर वो नेक्स्ट पेड़ पे जाएगा या नेक्स्ट पौधे पे जाएगा उस फ्लावर के, तो वहाँ पे वो क्या करेगा, पोलन ग्रेन का ट्रांसफ़र कर देगा, ठीक है।